Hello student, welcome to Atul Education. तो फ्रेंड, इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक मॉडल क्वेश्चन पेपर देने वाला हूँ जो कि cost accounting के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप लोग ऐसा समझ सकते हो कि cost accounting के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको आपको एग्जाम से पहले एक बार सॉल्व कर लेना है। आप लोग ट्राई करना कि आपका ये सॉल्व करके हो जाए। तो मैं आपको इस पेपर को सेंड कर दूंगा। पहले बता देता हूँ कि इस पेपर के अंदर क्या-क्या दिया हुआ है। आप लोग समझ लो कि कौन-कौन से टाइप्स का सम है, कौन-कौन से चैप्टर से पूछा गया है। तो आप लोग इस सम को जरूर प्रैक्टिस करके जाना, आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये। और इस पेपर के लिए स्टूडेंट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम चैनल का लिंक रहेगा। टेलीग्राम चैनल को डाउनलोड वहाँ पे ज्वाइन कर लेना, जहाँ पर मैं इसको सेंड कर लूँगा। और एक व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक रहेगा, व्हाट्सअप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना। दोनों इसलिए ज्वाइन कर लेना स्टूडेंट की व्हाट्सअप ग्रुप पे मुझे बार-बार शेयर करना पड़ता है। टेलीग्राम पर आप लोग जाकर वहाँ पर ऑटोमेटिक डाउनलोड कर सकते हो और व्हाट्सअप ग्रुप पे न्यू अपडेट कुछ रहेगा तो मैं आपको तुरंत शेयर कर दूंगा। तो चलो स्टूडेंट देखते हैं किसके अंदर क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले cost Sheet का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है कि एस्टिमेटेड cost Sheet दिया, क्या दिया हुआ है, एस्टिमेटेड cost Sheet दिया हुआ है। तो इस टाइप की एस्टिमेटेड cost Sheet को सम कर लेना जिसके अंदर कुछ एडजस्टमेंट दिए हुए हैं आपको यहाँ पर। तो ऐसे सम आपके पास मिल जाएंगे, जैसे यहाँ पे लिखा था कि, अ, there will be raise in all the variable cost को 10% से रेज करना है, there will be increase 20% all fix cost को इंक्रीज करना है, selling price would be remain same in year 2023। तो आपको ऐसा सेम टू सेम आपकी टेक्स्ट बुक के अंदर ये सम आपको मिल जाएगा। तो इसके सोल्यूशन भी आपको टेक्स्ट बुक के अंदर मिल जाएंगे, बट इस टाइप का ये सम को जरूर आप प्रैक्टिस कर लेना, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा स्टूडेंट। दूसरा यहाँ पर सम है, वापस से cost Sheet का ही सम है। तो यहाँ पर एक यहाँ पर भी एस्टिमेटेड ही कॉस्ट यहाँ पर दिया है, following the profit and loss दिया हुआ है, कीपिंग एसोसिएशन आपको same period of cost recording का दिया हुआ है, मतलब ये कॉस्ट रिकंसिलेशन का दिया है। किसका दिया है, कॉस्ट रिकंसिलेशन चैप्टर का दिया हुआ है। तो यदि आप cost Sheet अच्छे से कर लेना, कॉस्ट रिकंसिलेशन यदि आपको आता है तो ये सबको प्रैक्टिस कर लेना, अदरवाइज इसको छोड़ देना आप लोग यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर EOQ का एक सम है, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, मतलब Material Cost चैप्टर से है। तो इस सम, इस चैप्टर का EOQ वाला सम भी आपको अच्छे से सॉल्व कर लेना स्टूडेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट सम है ये। इसके अलावा आपको यहाँ पर एक यहाँ पर आपको दिया हुआ है लेबर कॉस्टिंग का सम है, हाल से और रोहन प्लान है, तो आपको हाल से और रोहन प्लान के लेबर कॉस्टिंग के भी सम ये सॉल्व कर लेना। सेम यही सम मैं तो बोलता हूँ कि आपको दूसरा करना ही नहीं है, सेम आपको ये जो दिया हुआ है इसको ही एक बार प्रैक्टिस कर लो, आपको हर एक चैप्टर का रिवीजन हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टूडेंट, तो मिस मत करना, इसको जरूर आप सॉल्व करके जाना। नेक्स्ट यहाँ पे दिया हुआ है, अब Meena is the employee of Sonali manufacturing company, get the following information. आपको ये भी लेबर कॉस्टिंग का दिया है यहाँ पर, लेकिन रेमुनरेशन, अर्निंग और कॉस्ट मेथड का, और आपके एग्जाम में भी अर्निंग और कॉस्ट मेथड का एक सम कंफर्म आएगा। हो सकता दोनों मिला के आपको 20 मार्क का पूछ ले, अर्निंग और कॉस्ट कंबाइन पूछे। बहुत ही सिंपल होता है, सिर्फ ये सबको जाके कैसे कॉलम बना के वो उसके अंदर लिख देना रहता है। तो आप लोग इस टाइप के सम को सॉल्व कर लेना, नहीं आएगा तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं लेबर का इस मेथड को चाहिए तो सॉल्व करा दूंगा। स्टूडेंट ट्राई करूंगा कि आप लोग को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके करने का। तो आप लोग इसको यहाँ पर सॉल्व करने का ट्राई करना, नहीं हुआ तो मुझे आप लोग बताना कमेंट करके, और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना स्टूडेंट, क्योंकि इसकी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव के ये सब मैं आपको जल्दी शेयर करूँगा। इसके बाद ये फीफो मेथड है, तो आप लोग फीफो मेथड के साथ साथ वेटेज एवरेज मेथड भी प्रैक्टिस करना, आपके एग्जाम में फीफो और वेटेज दोनों आने के सम के चांसेस है। तो इस सम को आपको डिक्टो सम आप प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पर आपको ये ओवरहेड का आपके एग्जाम में हो सकता है 10 या 20 मार्क के सम आ सकते हैं, इसी सेम टू सेम टाइप्स के सम आ सकते हैं। तो आपको ओवरहेड के सम प्रैक्टिस करना है, कौन कौन से खर्चे है देख लेना, कौन से खर्चे को कौन से बेस आपको डिवाइड करना है। नहीं समझता तो इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया हूँ कि कैसे डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। एक वीडियो आधा पौना घंटा का रहेगा, आप वो देख लोगे, आराम से आपको इसके मार्क्स आपको मिल जाएगा। और ये सब सम आपको प्रैक्टिस ही करके जाना है, गलती से भी मत छोड़ के जाना स्टूडेंट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है, मॉडल पेपर है, एकदम एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है कि सेम टाइप्स के आपके क्वेश्चन मिलेंगे, हो सकता है सिर्फ आपके अमाउंट चेंज रहे। और मैं इतना बोल रहा हूँ तो आप लोग मेरी बात को बिलीव कर लेना, ठीक है, कि इस टाइप के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके ही जाना है। और आप लोग ये सब टाइप के सम सॉल्व करने के बाद लास्ट में पेपर देने के बाद एक बार जरूर आना, मुझे कमेंट करके बताना कि क्या जो मैंने बताया था रियल में उस टाइप के सम आए या नहीं आए। यहाँ पे मशीनरी वाले मेथड्स के आपके सम पूछे गए हैं, तो मशीन के कैसे हम लोग मशीन आवर्स रेट कैलकुलेट करते हैं, तो ये भी सम प्रैक्टिस आप कर लेना।
नेक्स्ट यहाँ पे दिया है वापस से ओवरहेड के सम दिए हुए हैं, तो ओवरहेड के दो सम है और हो सकता है आपके भी एग्जाम में दो सम आपको ओवरहेड के आ जाए, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, ठीक है। ये पेपर मैं आपको शेयर कर दूंगा और इसको सॉल्व करके जाना विदाउट मिस्टेक किए हुए, और आपको अच्छे से आना चाहिए। वापस यहाँ पे मशीन वाला सम पूछा गया है, तो मशीनरी का ओवरहेड काफ़ी इंपॉर्टेंट, ठीक है। कैसे कैलकुलेट करते हैं एक बार देख लेना, सीख लेना, आपको आ जाएगा। सिंपल होता है, बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसके कैलकुलेट कर सकते हो यहाँ पर। बाकी तो ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के जो टिक मार्क किया हुआ है ये राइट नहीं है, ठीक है। ये मैं जिसका पेपर लिया वो अपने मन से टिक मार्क किया है, चाहिए तो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्टिव लिखा है, the cost which does not involve any cash outflow. बोलता है कि ऐसा कॉस्ट जिसके अंदर कोई बोलते हैं ना कैश का आउटफ्लो नहीं होता है, उसको हम लोग इम्पोर्टेड कॉस्ट ऐसे एक्चुअली बोलते हैं। आगे लिखा है यहाँ पर cost accounting is the directly toward the need of internal use के लिए रहता है। किसके लिए रहता है? इंटरनल यूज के लिए cost accounting हम लोग बनाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है a written request to supplier for specific goods as a agreed price. तो हम लोग जो रिटर्न देते हैं उसको हम लोग रिसिप्ट नो यहाँ पे बोलता है written request of supplier for specific good arranged price. तो इसको एक बार चेक कर लेना, ठीक है। क्या है, ABC analysis technique for develop for the inventory valuation का है यहाँ पर। तो इन्वेंट्री यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इन्वेंट्री वैल्यूएशन का इसका टेक्निक रहता है। Under inflationary condition method of highly value of closing, तो फीफो मेथड होता है। Difference between standard sorry attendance time और एंड जॉब टाइम, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, यदि हम लोगों ने एक्स्ट्रा किया है तो उसे ओवर टाइम हम लोग बोल सकते हैं। तो labour turnover is the causes क्या होता है, तो लेबर टर्नओवर के सब रीजन होते हैं, ठीक है, एक ही रीजन नहीं होता, सब होता है। यहाँ पे ऑल ऑफ the above आएगा। ये जो पहले से टिक मार्क कर रहा है स्टूडेंट, इसके ऊपर आप बिल्कुल फोकस मत करना, आप लोग खुद से इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर है, ठीक है। शॉर्ट नोट्स के लिए भी ये सब पढ़ के जाना है। स्टॉक लेवल क्या होता है, टेलर्स डिफरेंट वेजेस प्लान क्या है, सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ओवरहेड क्या है, फंक्शन ऑफ cost accounting क्या होता है, causes of difference between financial और कॉस्टिंग क्या होता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको ये ऑप्शन में नहीं आएगा, ठीक है, कंपलसरी में आएगा। तो पेपर पैटर्न तो ये नहीं है, लेकिन इसके क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आई होप आप लोग इसको जरूर कर लोगे, ठीक है। Thank you so much.